प्रिय विद्यार्थियों, स्वागत है आपका vks physics academy में। महाराजा गंगा सिंह विश्वविद्यालय के जो प्रैक्टिकल एग्जाम चल रहे हैं उनमें Physics के अंदर किस प्रकार से कॉपी चेक होती है, किस प्रकार से आपको प्रैक्टिकल में कॉपी में लिखना होता है, इससे संबंधित क्या नियम है, सभी बातों की जानकारी आपको इस video के माध्यम से बताएंगे। पाँच मिनट का समय निकाल के video जरूर देखें और आगे शेयर करें ताकि सभी विद्यार्थियों को इसके बारे में पता चल सके। तो जो विद्यार्थी BSc first year, second year, third year के अंदर हैं और जिनके प्रैक्टिकल एग्जाम अभी तक नहीं हुए हैं Physics के, और जो महाराजा गंगा सिंह विश्वविद्यालय के अंदर पढ़ते हैं, उन विद्यार्थियों के लिए ये video है वो स्पेशल है और उन सभी को ये video देखनी भी चाहिए। इसी के अकॉर्डिंग बीएससी बीएड के भी प्रैक्टिकल एग्जाम होंगे तो वो विद्यार्थी video देख सकते हैं। अगर आपने सही तरीके से कॉपी में नहीं लिखा तो आपके नंबर भी एग्जामिनर काटेगा और आपके नंबर वहाँ पे कम भी हो जाएंगे। इसमें आप किसी को ये नहीं कह सकते हैं कि हमने कॉपी में काम किया और हमारे नंबर नहीं आए हैं, क्योंकि आपको पता नहीं चलता, आप गलतियाँ करते हैं, उन गलतियों के नंबर कट जाते हैं। तो सबसे पहले हम बताएंगे कि आपको कॉपी में क्या-क्या जो पॉइंट्स हैं वो लिखने हैं, किन चीज़ों को आपको छोड़ना है। जो आप रिकॉर्ड तैयार करते हैं उसमें कितने पॉइंट होते हैं वो हम जानते हैं, फिर भी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। सबसे पहले हमारा होता है उद्देश्य, यानी जो हमारा प्रैक्टिकल का उद्देश्य क्या है, एम क्या है, यानी प्रैक्टिकल का नेम। उसके बाद हमारा सेकंड पॉइंट आता है अपरेटस यानी उपकरण, फिर आती है हमारी थ्योरी सिद्धांत, उसके बाद आता है ऑब्जर्वेशन प्रेक्षण। ये जो ऑब्जर्वेशन है वो किसी किसी प्रैक्टिकल में नहीं भी होता है, तो जिसमें ऑब्जर्वेशन ना हो उसके अंदर हम डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन टेबल बनाते हैं, प्रेक्षण सारणी। प्रेक्षण सारणी के बाद हम रीडिंग लेने के बाद ग्राफ बनाते हैं और उस ग्राफ के आधार पे हमें पता चल जाता है। कई जो प्रैक्टिकल ऐसे होते हैं जिसमें हमें सिर्फ ग्राफ से ही गणना करनी होती है और कुछ के अंदर हमें ग्राफ लगाना होता है और, और रिजल्ट के अंदर हमें ग्राफ का जो स्लोप वगैरह वो बताना होता है। और जो ऑब्जर्वेशन टेबल है उसके अकॉर्डिंग हमें फिर हमें कैलकुलेशन करनी पड़ती है और कैलकुलेशन के बाद हमारा आता है रिजल्ट, और इसके बाद लास्ट में आता है प्रिकॉशन यानी कि सावधानियाँ। तो ये हमारे रिकॉर्ड के अंदर इतने पॉइंट होते हैं। अब मैं आपको ये बताऊंगा कि प्रैक्टिकल एग्जाम के अंदर जब आप यूनिवर्सिटी की कॉपी में लिख रहे हैं तो आप कौन-कौन से पॉइंट को ही लिखना है, किन पॉइंट्स को आपको छोड़ना है। तो सबसे पहले यहाँ पे जो हमारा एम होता है, ये एम आपको Physics प्रैक्टिकल के अंदर आपकी कॉपी में एम लगा हुआ मिलेगा, यानी आपका जो क्वेश्चन है, आपको जो प्रैक्टिकल करना है वो आपको वहाँ पे एग्जामिनर है वो लगा देंगे, चिट लगा देंगे वहाँ पे, प्रिंटेड चिट जो है उस टाइप से। तो उद्देश्य आपको मिल जाता है, यानी उद्देश्य आपको नहीं लिखना है, ना ही आपको याद करना है। उपकरण जो है, अपरेटस जो है, वो भी आपको exam copy में नहीं लिखने होते हैं, क्योंकि जब आप exam copy में प्रैक्टिकल कर रहे हैं उस समय आप प्रैक्टिकल के तो सामने खड़े ही हैं, तो प्रैक्टिकल के सामने खड़े हैं, इसका मतलब है कि आपके पास उपकरण आपके सामने हैं, तो उपकरण यहाँ पे नहीं लिखने होते हैं, रिकॉर्ड में लिखने होते हैं।
तो फिर हम जो एक कॉपी है हमारी उसके अंदर हम जो अपना प्रैक्टिकल स्टार्ट करेंगे वो स्टार्ट करेंगे परिपथ चित्र से। यानी आपका जो सर्किट डायग्राम है वो सबसे पहले आप परिपथ चित्र बनाते हैं। इसको आप पेंसिल से बनाएं, बहुत बढ़िया रहेगा, पेंसिल से ही बनाना चाहिए आपको। और इसमें पूरा नामांकित चित्र होना चाहिए, धारा की दिशा, बैटरी का प्लस माइनस जो है, या जो आपका वोल्ट मीटर है, एमीटर है, जो भी आपके कंपोनेंट परिपथ में जुड़े हुए हैं उन सबके नाम आपको वहाँ पे लिखने ज़रूरी होते हैं। इस परिपथ चित्र के बाद आप लिखेंगे थ्योरी, यानी सबसे पहले आपका जो main exam copy है प्रैक्टिकल उसमें परिपथ चित्र आता है। फिर आपका आएगा सिद्धांत यानी थ्योरी। थ्योरी में आपका जो भी फॉर्मूला है, जो भी आपका जो रिलेशन वगैरह है वो आपको यहाँ पे लिखने होते हैं। इसके बाद हमें लिखने होते हैं प्रेक्षण, ऑब्जर्वेशन। किसी किसी प्रैक्टिकल के अंदर ऑब्जर्वेशन नहीं होता है, तो जिनके अंदर ऑब्जर्वेशन ना हो उसमें हम डायरेक्ट फिर ऑब्जर्वेशन टेबल बनाते हैं। जिस प्रकार से मान लीजिए ट्रांजिस्टर का हमारे पास प्रैक्टिकल आता है तो प्रेक्षण ऑब्जर्वेशन में हो जाएगा कि ट्रांजिस्टर का प्रकार क्या है, तो उसके अंदर हमारे पास पीएनपी है या एनपीएन है, इस प्रकार से हम उसका प्रेक्षण है वो यहाँ पे लिखेंगे। और फिर आएगी प्रेक्षण सारणी, यानी जिसमें आप अपनी जो रीडिंग वगैरह लेते हैं, ऑब्जर्वेशन टेबल वो लिखनी होती है। प्रेक्षण सारणी के अकॉर्डिंग आपको ग्राफ बनाना होता है, वो ग्राफ है वो वहीं पे आपकी कॉपी में उस टेबल के सामने लग जाएगा, वो यहाँ पे या तो स्टेपल कर दिया जाएगा या धागे से बांध दिया जाएगा, तो उसकी कोई दिक्कत है नहीं। आपको ऑब्जर्वेशन टेबल बनानी है, उसके बाद में ग्राफ उसके बीच में लग जाता है। और जब आप ऑब्जर्वेशन टेबल बना लेते हैं उसके बाद में आपको उस टेबल की सहायता से क्या करना है, कैलकुलेशन करनी होती है, यानी आपका नेक्स्ट पॉइंट है वो आएगा कैलकुलेशन का। तो कैलकुलेशन आपको यहाँ पे करनी है। कैलकुलेशन के बाद आपको लिखना होगा रिजल्ट, कि रिजल्ट क्या निकला आपका। फिर ये जो सावधानियाँ हैं ये आपको main practical exam copy के अंदर नहीं करनी होती हैं। सावधानियाँ आपको सिर्फ रिकॉर्ड में लिखनी होती हैं। आप जब प्रैक्टिकल एग्जाम दे रहे हो उस समय आपको मेन कॉपी में सावधानियाँ नहीं लिखनी हैं। तो यही जो परफॉर्मा है या शेड्यूल कह लीजिए आपका पेपर नंबर दो का यानी क्वेश्चन नंबर दो का रहेगा। आपको Physics के अंदर दो क्वेश्चन करने होते हैं, दो क्वेश्चन आपको मिलेंगे। जब आपका पहला क्वेश्चन है वो कंप्लीट हो जाए, लास्ट में रिजल्ट आ जाए, तो जिस प्रकार से मान लीजिए आपका पेज है और यहाँ पे आपका रिजल्ट ख़त्म हो गया ऊपर की तीन चार लाइनों के अंदर ही, तो आपको जो दूसरा प्रैक्टिकल है वो आपको नए पेज से ही स्टार्ट करना होता है। वहाँ से आप अपना परिपथ चित्र बना के और उसे स्टार्ट करें। कभी भी आपको जो पहला प्रैक्टिकल ख़त्म हुआ, भले ही उसके बाद में आधा पेज ये बचा हुआ हो, यहाँ आपको सेकंड है स्टार्ट नहीं करना है, इस बात का आप ध्यान रखें। तो ये कुछ सावधानियाँ हैं, किस प्रकार से आपको कॉपी में लिखना है, इन बातों को आप ज़रूर नोट रखें और एग्ज़ाम अपने स्टार्ट हो या जिस दिन आपका प्रैक्टिकल एग्जाम हो उससे पहले इन चीज़ों को एक बार आप मेमोराइज़ कर लीजिएगा कॉपी में, इस प्रकार से आपको क्या-क्या लिखना है। इसके अलावा जो एंट्री है कॉपी के अंदर वो हमें करते ही हैं, जैसे आपका सीट नंबर आ जाएगा, आपका बैच नंबर उसके अंदर आ जाएगा, आपकी जो प्रैक्टिकल एग्ज़ाम जो है उसमें आ जाएगा कि भाई प्रैक्टिकल एग्ज़ाम 2023, आप बीएससी फर्स्ट ईयर में है तो उसके आगे बीएससी फर्स्ट ईयर लग जाएगा, सेकंड है तो सेकंड और थर्ड है तो थर्ड, कॉलेज का नाम, ये सब चीज़ें वहाँ पे एंट्री हो जाती हैं। तो इस प्रकार से इन चीज़ों का आप ध्यान रखें। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट video में। धन्यवाद।